आज जिस पर्सनालिटी की मैं बात करूंगी, ये जब इंडस्ट्री में आए तब इनके पास दौलत थी, शौहरत थी, पिता का नाम था, इंडस्ट्री में बड़े-बड़े कॉन्टैक्ट्स थे। इसके बावजूद ये इंडस्ट्री में सक्सेसफुल नहीं बन पाए। इनके पिता ने जहां इंडस्ट्री में दशकों तक काम किया, वहीं इनका करियर सिर्फ तीन फिल्मों में ही सिमट कर रह गया। ये लॉन्च हुए थे यशराज फिल्म से, लेकिन यश चोपड़ा के एक आइडिया ने ही इनका करियर तबाह कर दिया और govinda से पंगा लेकर ऐसी गलती की कि सीधे इंडस्ट्री से आउट हो गए। मैं बात कर रही हूँ 1985 में आई Faasle फिल्म से लॉन्च हुए एक्टर Rohan Kapoor की, जो इंडस्ट्री के नामी सिंगर महेंद्र कपूर के बेटे थे। महेंद्र कपूर को कौन नहीं जानता, वो हमारी इंडस्ट्री के गोल्डन एरा के नामी सिंगर थे। mere desh ki dharti, सोना उगले, कई सुपरहिट गाने उन्होंने गाए। महेंद्र कपूर का बेटा Rohan Kapoor पहले डायरेक्शन में जाना चाहता था। उन्होंने इनिशियली कुछ फिल्मों में बतौर असिस्टेंट डायरेक्टर काम किया। उसमें से एक फिल्म थी 1981 की फिल्म क्रांति, यानी कि पहले फिल्मों को कैमरा के पीछे से समझा, उसके बाद 2-3 साल तैयारी की और फाइनली 1985 में वो इंडस्ट्री में लॉन्च हुए यशराज फिल्म से। यश चोपड़ा साहब ने तब एक मल्टी स्टार कास्ट वाली फिल्म बनाई थी। इसमें रेखा, सुनील दत्त जैसे स्टार्स थे और दो नए एक्टर्स थे, एक फराह नाज और दूसरे Rohan Kapoor. वैसे आपको बता दें कि इस फिल्म के लिए Rohan Kapoor कभी पहली चॉइस नहीं थे। यश चोपड़ा साहब अनिल कपूर को चाहते थे, लेकिन तब उनकी डेट्स नहीं थी। यही कारण है कि तब यश चोपड़ा साहब ने कुछ ऑडिशंस लिए नए चेहरे के लिए और Rohan Kapoor को उन्होंने इस फिल्म में कास्ट किया। Rohan Kapoor अच्छे दिखते थे, हाइट भी अच्छी खासी थी और यशराज फिल्म्स का सपोर्ट उन्हें मिला। बड़े प्रोडक्शन की, बड़े स्टार कास्ट की फिल्म, उससे अच्छा लॉन्च किसी को क्या मिल सकता है। फिल्म Faasle रिलीज हुई, ये फिल्म सुपर फ्लॉप रही। यशराज फिल्म्स की ही नहीं बल्कि यश चोपड़ा साहब के करियर की ये film one of the biggest disaster film थी और इस फिल्म से यशराज फिल्म्स के ताले लगने की नौबत आ गई थी। फिल्म फ्लॉप हुई थी, लेकिन Rohan Kapoor ने अभी उम्मीद नहीं छोड़ी थी। वो अभी भी फिल्में करना चाहते थे और एक्सपर्ट से राय मशवरा ले रहे थे कि आखिर उन्हें किस तरह से अपने करियर को आगे बढ़ाना चाहिए। यश चोपड़ा साहब से अच्छा मेंटोर उन्हें कौन मिलता। यही कारण है कि Rohan Kapoor ने यश चोपड़ा साहब से अपने करियर को लेकर टिप्स लेनी शुरू की। उसमें से एक टिप यश चोपड़ा ने ये दी थी कि इस फिल्म के बाद ऐसे ही किसी प्रोजेक्ट का हिस्सा मत बन जाना, अगर 10 ऑफर आए तो उसमें से एक ऑफर लेना। तो Rohan Kapoor इसी चीज़ को फॉलो करने लगे। इसी बीच Rohan Kapoor को एक और फिल्म मिली। ये फिल्म थी Love 86। इस फिल्म से govinda लॉन्च हुए थे। Rohan Kapoor ने इस फिल्म को साइन किया ये सोचकर कि वो इस फिल्म के स्टार कहलाएंगे, क्योंकि वो यशराज फिल्म्स की फिल्म कर चुके हैं और अब इस फिल्म का हिस्सा बन रहे हैं। लेकिन यही उनकी सबसे बड़ी गलती हुई कि उन्होंने govinda को अंडर एस्टिमेट कर लिया।
इस फिल्म में Rohan Kapoor ने जब काम किया तो सेट पर उनके साथ बहुत अच्छा ट्रीटमेंट होता था। इनफैक्ट खबरें तो ये भी थी कि govinda को साइडलाइन किया गया और पूरा फोकस जो था वो Rohan Kapoor पर था। लेकिन जब ऑडियंस ने इस फिल्म को थिएटर में देखा तो लोगों ने govinda के लिए तालियां बजाई और Rohan Kapoor जो govinda से हाइट में लंबे थे, पर्सनैलिटी अच्छी थी, उन्हें govinda ने ओवरशाइन कर दिया और पूरी फिल्म का क्रेडिट govinda लेकर चले गए। Love 86 ने बॉलीवुड इंडस्ट्री में govinda को खड़ा कर दिया और Love 86 ही वो फिल्म प्रूव हुई जिसने Rohan Kapoor का करियर खराब कर दिया। एक तो इस फिल्म में वो एक को एक्टर या सेकंड लीड के तौर पर नजर आए और दूसरी चीज़ ये कि govinda और उनमें साफ ऑडियंस को फ़र्क पता चल गया कि टैलेंट किसे कहते हैं और नेपोटिज्म किसे कहते हैं। जब Love 86 के बाद सिर्फ govinda की ही चर्चा हुई तो दुनिया को भी समझ आ गया कि पैसा किस पे लगाना है। यही कारण है कि Love 86 के बाद govinda ने पचासों फिल्में साइन की। वहीं Rohan Kapoor ने यश चोपड़ा की दी हुई टिप को फॉलो किया, उन्होंने फिल्में रिजेक्ट की। अब इस फिल्म के बाद उनके पास ऑफर्स ही नहीं थे। जितनी फिल्मों के लिए उन्होंने हाँ कहा था वो फिल्में या तो बंद हो गई या उन फिल्मों में उन्हें रिप्लेस कर दिया गया। इस फिल्म के बाद उनकी एक और फिल्म आई, ये फिल्म थी Imaandaar, लेकिन इस फिल्म में भी ईमानदारी से इनके रोल की चर्चा किसी ने नहीं की। अगर चर्चा हुई तो दूसरी चीज़ों की हुई, Rohan Kapoor के बारे में किसी ने बात नहीं की। और इस तरीके से Rohan Kapoor का करियर तीन ही फिल्मों में सिमट गया। आगे चलकर Rohan Kapoor अपने पिता के नक्शे कदम पर आगे बढ़े। वो सिंगिंग भी किया करते थे तो वो जगह-जगह शोज़ करने लगे। Mahendra Kapoor already music industry में बड़ा नाम थे, इवेंट्स किया करते थे वो, फॉरेन में उनके बैक टू बैक शोज़ चला करते थे। तो वो अपने पिता की तरह ही अब्रॉड में शोज़ करने लगे, शोज़ के लिए बड़ा पैसा चार्ज करने लगे और इस तरह से उनका सिंगिंग करियर जो था वो आगे चल गया, लेकिन हाँ, एक्टिंग करियर नहीं चल पाया। Rohan Kapoor उस दौर में इंडस्ट्री में आए थे जब कई सारे स्टार किड्स इंडस्ट्री में डेब्यू कर रहे थे। sanjay dutt और सनी देओल ने डेब्यू किया था और वो इंडस्ट्री में चल पड़े थे। लेकिन कहीं ना कहीं Rohan Kapoor का करियर राजकुमार के बेटे पुरु राजकुमार, राजेंद्र कुमार के बेटे कुमार गौरव की तरह ही फ्लॉप हो गया।